18 सितंबर के दिन विश्व बांस दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो विश्व बांस दिवस हर वर्ष 18 सितंबर को मनाया जाता है। यह दिन तेजी से बढ़ने वाले घास के पौधे बांस के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए बनाया जाता है। 2009 में बैंकॉक में आयोजित आठवीं विश्व बांस कांग्रेस में विश्व बांस संगठन द्वारा इस दिवस की स्थापना की गई थी। बांस घर परिवार पोएसी के सब फैमिली बम्बूसाइडी में सदाबहार बारहमासी फूलों के पौधों का एक विविध समूह है। अंतर्राष्ट्रीय पाल पांडा लाल पांडा दिवस भी आज के दिन मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय लाल पांडा दिवस सितंबर के तीसरे शनिवार को मनाया जाता है। 18 सितंबर फिक्स नहीं है इसका, जिस दिन तीसरे शनिवार को जो भी डेट पड़ेगी उस दिन रहेगा। वर्ष 2021 में यह 18 सितंबर को मनाया जाएगा। रेड पांडा नेटवर्क ने 2010 में अंतर्राष्ट्रीय रेड पांडा दिवस की शुरुआत की थी। लगभग 10,000 लाल पांडा जंगल में रहते हैं। वे अधिक परिचित काले और सफ़ेद पांडा से बहुत छोटे होते हैं। प्रोफेसर जगदीश मुखी बने नागालैंड के राज्यपाल। असम के राज्यपाल प्रोफेसर जगदीश मुखी ने 17 सितंबर 2021 को कोहिमा में अपनी वर्तमान भूमिका के अलावा नागालैंड के राज्यपाल के रूप में शपथ ली। गुवाहाटी उच्च न्यायालय के न्यायाधीश कोहिमा पीठ के न्यायाधीश सोंग खुपचुंग सेत्रो ने उन्हें नागालैंड के बीसवें राज्यपाल के रूप में शपथ दिलाई। नागालैंड के राज्यपाल आर एन रवि को तमिलनाडु स्थानांतरित कर दिया गया है। माई गवर्नमेंट ने लॉन्च किया प्लेनेटेरियम इनोवेशन चैलेंज। इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के तहत माई गवर्नमेंट इंडिया ने सितंबर 2021 में प्लेनेटेरियम इनोवेशन चैलेंज शुरू किया। यह भारतीय स्टार्टअप और तकनीकी उद्यमियों के लिए है। चुनौती का उद्देश्य नवीनतम तकनीकों का उपयोग करके एक स्वदेशी तारामंडल प्रणाली सॉफ्टवेयर बनाने की क्षमता वाली तकनीकी फर्मों स्टार्टअप को एक साथ लाना है। पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन पीएफसी ने जारी किया भारत का पहला यूरो ग्रीन बॉन्ड। तो बहुत महत्वपूर्ण है, ये आ सकता है कि किसने हाल ही में भारत का पहला यूरो ग्रीन बॉन्ड जो है जारी किया है, लॉन्च किया है, तो पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन ने। तो विद्युत मंत्रालय ने 15 सितंबर 2021 को जानकारी दी कि पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन लिमिटेड ने सफलतापूर्वक अपना पहला यूरो 300 मिलियन से सात वर्षीय यूरो बॉन्ड निर्गमन किया है। यह भारत की ओर से जारी पहला यूरो मूल्यवर्ग का ग्रीन बॉन्ड निर्गमन है। यह किसी भारतीय गैर वित्तीय गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनी एनबीएफसी द्वारा पहली बार जारी किया गया यूरो निर्गमन है। जनवरी 2022 में दावोस में अगली वार्षिक बैठक की मेजबानी करेगा विश्व आर्थिक मंच। तो विश्व, ये आपको पता है कि इसकी बैठक हर वर्ष दावोस में होती है, ठीक है। तो मेजबानी तो विश्व आर्थिक मंच ही करता है उसकी। विश्व आर्थिक मंच ने घोषणा की कि उसकी अगली वार्षिक बैठक जनवरी 2022 में स्विस स्की रिसोर्ट शहर दावोस में आयोजित की जाएगी।
बैठक की विषय वस्तु क्या रहेगी? वर्किंग टुगेदर रिस्टोरिंग ट्रस्ट होगी। 2022 की वार्षिक बैठक एक स्थायी सुधार के लिए एजेंडा निर्धारित करने वाला पहला वैश्विक नेतृत्व कार्यक्रम होगा, इसलिए महत्वपूर्ण है। रेल कौशल विकास योजना शुरू की गई है, तो इसके जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो जान लीजिए। रेल संचार, इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री अश्विनी वैष्णव ने 17 सितंबर 2021 को रेल कौशल विकास योजना शुरू की। यह प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के तत्वाधान में ही एक कार्यक्रम है, मतलब प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना का एक अंग है। भारतीय रेलवे तीन साल की अवधि में पचास हजार उम्मीदवारों को प्रशिक्षण प्रदान करेगा। प्रारंभ में एक हज़ार उम्मीदवारों को प्रशिक्षण प्रदान किया जाएगा। तो आज के करंट अफेयर्स में इतना ही था, कुछ और खास था नहीं। Thanks for watching.